हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन पर करें क्लिक।
कौन कहता है कि आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। इस कहावत को चरितार्थ कर दिखाया है गांव धनौरा के गांववासियों ने। rajasthan के धौलपुर जिले का गांव धनौरा देश का पहला स्मार्ट गांव बनकर उभरा है। ये सब कुछ स्थानीय ग्रामीणों के बलबूते से ही संभव हो सका है। ग्रामीणों के एकजुटता से लिखी गई गांव के विकास की कहानी आज देश के सभी गांवों के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बनी हुई है। लेकिन धनौरा गांव के लिए ये सब कुछ आसान नहीं था। धौलपुर जिले के बाड़ी कस्बे से 5 किलोमीटर दूर स्थित लगभग 2200 लोगों की आबादी वाला धनौरा गांव एक छोटा सा गांव है। धनौरा गांव ने पिछले 7-8 सालों में विकास की नई गाथा गढ़ी है। देश के अन्य गांवों की तरह यहाँ भी खुले में शौच, कीचड़ भरे सकरे और कच्चे रास्ते, पानी की कमी, बेरोजगारी, स्तरीय शिक्षा की कमी आम बात थी। लेकिन बाद में गांव को स्मार्ट बनाने की कोशिश शुरू हुई। इसके बाद पूरा गांव एक साथ आया और सभी ने कायाकल्प करने की ठानी। इस सोच के साथ स्मार्ट विलेज धनौरा में काम शुरू हुआ। सरपंच और दूसरे जनप्रतिनिधियों, जिला प्रशासन और एनजीओ के समन्वय और सहयोग से गांव का कायाकल्प किया गया। सबसे पहले गांव को खुले में शौच से मुक्त करवाने का अभियान शुरू किया गया। इसके लिए कई बार गांव के पंच पटेलों के साथ मीटिंग करने के बाद 1 मई 2014 में प्रथम महिला पंचायत का आयोजन किया गया। गांव के लोगों को, विशेष रूप से बुजुर्ग महिलाओं को इसके लिए तैयार करना आसान काम नहीं था। इसके लिए गांव की युवा टीम ने घर घर जाकर सर्वे किया और लोगों को समझाने का सफल प्रयास किया। हर घर में शौचालय की मुहिम के अंतर्गत ग्राम पंचायत के सहयोग से पूरी ग्राम पंचायत में 822 शौचालय का निर्माण किया गया। टॉयलेट के पानी की उचित निकासी के लिए सीवरेज लाइन और सीवरेज water ट्रीटमेंट प्लांट का निर्माण किया गया। सीवरेज लाइन पर ज्यादातर काम गांव वालों के श्रमदान के सहयोग से किया गया। इसमें मजदूरी के लिए बहुत कम पैसा देना पड़ा। ये भारत का पहला गांव है जहां पर सीवरेज लाइन और सीवरेज water ट्रीटमेंट प्लांट का निर्माण किया गया है। स्कूल में बच्चों के लिए आधुनिक शौचालय का निर्माण किया गया है और सार्वजनिक स्थान पर शौचालय निर्माण किया गया। ग्राम पंचायतों को जिला स्तर पर पहचान मिली और जिला प्रशासन द्वारा धनौरा पंचायत को धौलपुर जिले की पहली खुले में शौच से मुक्त पंचायत घोषित किया गया है।
इसके बाद गांव की सड़कों पर काम शुरू हुआ और कभी जिस गांव में चलने के लिए ठीक से रोड नहीं थी, अब वहां आसानी से गाड़ियां दौड़ती हैं। वर्तमान में गांव में पुलिस केस दर्ज न होने के कारण जिला प्रशासन द्वारा धनौरा गांव को क्राइम फ्री विलेज घोषित किया गया है। गांव में पूर्ण शराबबंदी और नशाखोरी के चलते गांव को अल्कोहल फ्री गांव भी घोषित किया गया है। 16 जुलाई 2018 को नई दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने स्मार्ट विलेज धनौरा को आदर्श ग्राम सम्मान का खिताब देकर प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया था।